लखनऊ में इन दिनों पतंग बाजार रंग बिरंगी और नई पतंगों से गुलजार है। दो इंच से लेकर नौ इंच तक की पतंगे हैं। सिद्धू मूसेवाला से लेकर कई दूसरी पतंगे इस समय आकर्षण का केंद्र बनी हुई हैं। आप सोच रहे होंगे कि दिवाली के मौसम में हम पतंगों की बात क्यों कर रहे हैं, तो हम आपको बता दें कि सिर्फ लखनऊ का एक ऐसा रिवाज है जिसमें दिवाली के ठीक अगले दिन पतंगे उड़ाई जाती हैं। जी हाँ, ये रिवाज करीब 300 साल पुराना है और नवाबों के समय से चला आ रहा है। इस बार दिवाली पर बच्चों का भी खास तौर पे ख्याल रखा गया है। यही वजह है कि प्लेन पतंगों के साथ ही कार्टून की पतंगे भी आई हुई हैं। इसके अलावा रंग बिरंगी चरखियां भी तैयार हैं ताकि लखनऊ वासी खूब जमकर जमघट के दिन पेच आसमान में लड़ा सकें। जी हाँ, यह जो त्योहार है लखनऊ का, इसे हम त्योहार ही कहेंगे क्योंकि इसको लेकर खासा उत्साह लोगों के अंदर रहता है। लोग करीब तीन चार महीने पहले से ही इसकी तैयारी करना शुरू कर देते हैं। बात करें दुकानदारों की, जी हाँ, आप पहले सामने देख लीजिए जो स्क्रीन पे हम आपको दिखा रहे हैं, ये बच्चों वाली पतंग है। ये करीब छः रुपए से लेकर के ग्यारह रुपए तक इसकी कीमत है और इसे बेसिकली लखनऊ में बच्चे ही उड़ाते हैं। बड़े बूढ़े जवान सभी लखनऊ में जमघट को बहुत खुशी से मनाते हैं। आसमान पूरा पतंगों से भर जाता है। यही नहीं, लड़कियां भी पतंग लड़ाने में पीछे नहीं रहती। चरखी मांझा से लेके सब कुछ तैयार हो चुका है। बात करें लखनऊ के बाजारों की तो रकाबगंज, पुराना लखनऊ और साथ ही बीबीगंज का सादतगंज, सभी जगह पे दुकानें गुलजार हो चुकी हैं पतंगों से और ग्राहक भी प्रतिदिन 8000 से ज्यादा पतंगे खरीद रहे हैं। यही नहीं, घरों के अंदर भी लोग पतंगों को बना रहे हैं। जी हाँ, आप सामने जो देख रहे हैं ये कलरफुल पतंगे हैं, डिजाइनिंग पतंगे हैं जो पहली बार लखनऊ के बाजार में आई हुई है। खास बात यह है कि इन पतंगों को इस बार लड़कियों और बच्चों का ध्यान रखकर बनाया गया है। यह जो कारखाना हम आपको दिखा रहे हैं ये पप्पू काइट सेंटर का है, जहां पे पूरा परिवार मिलकर पतंगों को बना रहा है।
नया तो बहुत कुछ है, पहले से अब तो बहुत कुछ बदल गया है। पतंगबाजी पहले दूसरे तरीके से होती थी, अब दूसरे तरीके से होती है। अब हम लोग यहाँ देखिए, अब इस समय जैसे हैप्पी दिवाली की काइट है, ये बिल्कुल नया आया है। और वाइट पतंगें आई हैं, वाइट लाओ, वाइट पतंग आई है जो रात में उड़ाने के लिए ख़ास तौर से बनवाई गई हैं। हम लोगों के यहाँ लखनऊ में वैसे उड़ती हैं और कहीं किसी शहर में आपको ये वाइट पतंग नहीं मिलेगी, ये केवल हमारे लखनऊ में ही मिलती है। ये रात में उड़ाने के लिए बनवाई जाती है और हमारे यहाँ उड़ाते भी हैं रात में काफ़ी लोग।
सर, अभी कितने ऑर्डर हैं आपके पास पतंगों को लेके?
ऑर्डर तो बहुत है, पूरा नहीं कर सकते इतना तो है।
यानी जमघट पे यानी खूब पतंग उड़ने वाली है।
क्योंकि हाँ, बहुत उड़ने वाली है, वो तो उड़ना ही है। हवा भी अच्छी बता रहे हैं कि अच्छी है जमघट पे।
लखनऊ से अंजलि सिंह राजपूत की रिपोर्ट, News18।